नमश्कार दोस्तों आज हम अचारी बैंगन बनाएंगे जिसके लिए मैंने बैंगन को काट लिया है स्वेयर तीस में काटा है दो प्याज काट लिये हैं और दो ही टमाटर काटे अब हम मसालों को रोस्ट कर लेंगे दो चमच नीरा लेंगे दो चमच छी धन्या लेंगे एक छोटी चमच अजवाएं लेंगे आदा छोटी चमच मेट्टी लेंगे दो चमच सौंस लेंगे फलका सा रोस्ट कर लेंगे से ताकि मसालों की स्मेल बाहर निकल के आए मसाले रोस्ट हो गया है अब हम इन्हें कोला चंडवने के बाद दर्दरा पीस लेंगे मसाले मैंने दर्दर पीस ये हैं कड़ाई में दो बड़े चमच सरसों का तेल चड़ाएंगे धुआ उखने तक इसे गरम होने लेंगे तेल में धुआ फोट दिया है अब हम इसे थोड़ा सा तंड़ा होने लेंगे तेल में हम बैंगन को कर लेंगे बैंगन सोफ्ट हो चुके हैं कलर भी चेंज हो चुका है अब हम इने निकाल लेंगे बचेवे तेल में हम आधा चमच हींग डाल देंगे एक चमच राई डालेंगे तुठाई चमच कनोनी डालेंगे नसन आधरखा पेस्ट डाल देंगे अब हम प्याज डाल कर भून देंगे प्याज ब्राउंड होने लगे हैं अब हम इसमें कश्मीरी निक्स डाल देंगे एक चमच आधा चमच हल्दी डालेंगे निक्स कर लेंगे इसे हम हल्दी फोड़ा भूनने के बार चमांटर डालेंगे साथ की टेस्ट केशाब से नमक डाल देंगे एक मिनट के लिए टमांटर को भून देंगे हम फोड़ा सॉप्ट करते हुए ढूने इसे फड़े मसाले जो हमने पीस के रखते हैं वो डाल देंगे इसमें बैंगन डाल दाएं तबी मसाले बैंगन में लपेट लेंगे आधा कप पानी डाल दाएं ताटी मसाले अच्छी तरह से पक जाएं और फूल जाएं सब्जी को हम एक मिनट के लिए धक्तर पका लेंगे सब्जी हमारी पक चुती है अब हम प्लेंग को ओफ करेंगे अचारी बैंगन की स्वादेश सब्जी बनकर तयार है रेस्पी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा घन्यवाद देश्टे